नमस्ते, सत श्री अकाल सबको, this is Sahil Gohri और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं UIET Chandigarh के बारे में। मैंने यार काफी पहले बोल रखा था इसका रिव्यू बनाऊंगा, लेकिन यार डिले होता जा रहा था, लेकिन अब इसके ऊपर जल्दी से जल्दी वीडियो आ गया है, पूरा पीडीएफ बना दिया आप लोग के लिए, जैसे यार बाकी कॉलेज रिव्यूज करते हैं, और इसके ऊपर भी यार बिल्कुल डिटेल्ड अच्छे से हम बात करने वाले हैं। लेकिन यार जिन भी लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लो और यार साथ के साथ बेल आइकन भी ऑन कर लेना, ताकि जैसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो डालूं आप लोगों के पास नोटिफिकेशन आ जाए। और साथ के साथ यार हमारा Telegram Channel भी है जिसका लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पे यार अगर आप मेरे को टैग करके कोई भी डाउट पूछते हो तो आपको जरूर रिप्लाई मिल जाएगा। बाकी यार बहुत अच्छी कम्युनिटी बनी हुई है, तो यार उसको भी जरूर जाके ज्वाइन कर लेना। तो यार जल्दी से जल्दी अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। University institute of engineering and technology Punjab university Chandigarh में है ये कॉलेज आपका, और यार एस्टेब्लिश हुआ था 2002 में। एनआईआरएफ रैंकिंग की बात करो तो 44, ये इसका लोगो है, आप देख सकते हो। बहुत ज्यादा अंडररेटेड कॉलेज है, काफी बच्चों को नहीं पता हो, PEC के बारे में यार पता होता है लेकिन इसके बारे में इतना नहीं पता होता है, इसलिए यार इसके ऊपर वीडियो बनाना बहुत जरूरी था, क्योंकि यार काफी बच्चों को नहीं पता होता। और अगर हम कंपेयर करें चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी, आपका Chitkara हो गया, LPU हो गया, इनसे काफी ज्यादा बेटर कॉलेज है ये, जो यार आपको आगे वीडियो में पता लग ही जाएगा। अब जल्दी से बढ़ेंगे अपने मोड्स ऑफ एडमिशन पे। मोड्स ऑफ एडमिशन की बात करें तो यार जेईई मेंस के बेसिस पे होता है, जैक चंडीगढ़ की काउंसलिंग होती है और यार उसके थ्रू आपका इसके अंदर एडमिशन हो जाता है। तो यार ये काफी अच्छा ऑप्शन है, अगर आपकी थोड़ी बहुत लो रैंक होती है तब भी आपको इसमें एडमिशन मिल जाएगा। नेक्स्ट अपने कोर्सेज की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको वही ऑलमोस्ट सारे कोर्सेज मिल जाएंगे, biotechnology, computer science engineering, electrical and electronics, electronics communication, information technology और साथ के साथ मैकेनिकल इंजीनियरिंग। तो ये सारे कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल हैं। इनकी यार सीट मैट्रिक्स भी यहाँ पे आप देख सकते हो, जो यार यहाँ पे मैंने दे रखी है। बोरिंग पार्ट है, ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, तो यार स्क्रीनशॉट वगैरह ले लेना, नहीं तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट बड़े कट ऑफ के ऊपर तो यार यहाँ पे आप देख सकते हो काफी ज्यादा लो रैंक पे भी आपको ये कॉलेज मिल जाएगा। अगर बायोटेक लेनी है तो 10 लाख रैंक तक आपको मिल जाता है। इसके बाद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अप्रोक्सीमेटली 50,000 रैंक तक जाती है। तो यार ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है, अगर आपकी एक लो रैंक आती है तो आपको इसके अंदर एडमिशन मिल जाते हैं। फाइनल राउंड की आपकी क्लोजिंग कट ऑफ है, तो ये आप कंसीडर कर सकते हो। और यार स्क्रीनशॉट वगैरह ले लेना, नहीं तो पीडीएफ का लिंक बता ही रखा है आपको डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर चेकआउट कर सकते हो। अब यार जो हमारी नेक्स्ट चीज आती है प्लेसमेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज होती है, कैसी आपकी प्लेसमेंट जाएंगी, रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट कैसे मिलने वाला है आप लोगों को, जो कि यार बहुत बड़ी बात रहती है। 4 साल आप इन्वेस्ट करने वाले हो अपनी btech वगैरह में, तो यार प्लेसमेंट उसके बाद कैसी होगी वो बहुत ज्यादा मैटर करती है, तो उसके बारे में डिस्कस यहाँ पे कर लेते हैं। हाईएस्ट पैकेज की बात करो तो यार 41 एलपी गया है, जो कि यार काफी अच्छा, मैं बोलूंगा बहुत अच्छा पैकेज माना जाएगा। एवरेज पैकेज की बात करो तो 6, 6.5 के आसपास आपका एवरेज पैकेज चला जाता है। लास्ट ईयर में ही इन्होंने इतनी अच्छी ग्रोथ की है अपनी कि यार इनका इतना अच्छा एवरेज पैकेज चला जाता है, नहीं तो वैसे अगर मैं बताऊं तो यार फाइव, 5.5 के आसपास रहता था। लास्ट ईयर काफी अच्छी प्लेसमेंट गई है और I hope यार आने वाले ईयर्स में भी ऐसी इनकी ग्रोथ होती रहेगी।
एवरेज सीएससी पैकेज की बात करूं तो सेवन सेवन पॉइंट फाइव एलपीए के आसपास रहता है, जो कि काफी अच्छी बात है। इसके अलावा यार कुछ लोअर ब्रांचेस की बात करूं तो वहां आपका एवरेज पैकेज थोड़ा लो चल जाता है, आपका four point five four LPA के आसपास वहां पे चला जाएगा। 85% परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट प्लेस हो जाते हैं, जो कि यार काफी अच्छा एक नंबर माना जाएगा। एट प्लस पॉइंटर आप लोगों को रखना पड़ता है ताकि आप सारी कंपनीज में बैठ सको, सारी कंपनीज का जो फर्स्ट राउंड होता है कोडिंग राउंड, वहां पे यार बैठ सको। इंटर्नशिप वगैरह प्रोवाइड करवाई जाती है, लेकिन वही बात है यार बहुत ज्यादा नहीं प्रोवाइड करवाई जाती है, कुछ कुछ हद तक प्रोवाइड करवाई जाती हैं। कुछ मेजर कंपनीज की बात करें जो यार आई हुई हैं, वो यार Microsoft, Amazon, Z S associate, Deloitte, Samsung, Goldman Sachs, ऐसी यार कंपनीज आती हैं। इसके अलावा यार कुछ मास रिक्रूटर कंपनीज भी आती हैं, जैसे कि विप्रो हो गया, टीसीएस हो गया, इन्फोसिस हो गया, तो यार ये भी कंपनीज आती हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने आपको मेजर बड़ी बड़ी कंपनीज के बारे में बता दिया है। तो ये होगी यार प्लेसमेंट के बारे में बात। अगर मैं ओवरऑल बोलूं तो यार डेफिनेटली प्लेसमेंट इनकी बहुत ज्यादा बेटर होंगी। आपकी चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी होगी, Chitkara होगी, LPU होगी, इनसे आपको काफी ज्यादा अच्छी प्लेसमेंट यहाँ पे देखने को मिलती है। तो यार नेक्स्ट बढ़े Infrastructure के ऊपर। Infrastructure यहाँ पे आप देख सकते हो, सबसे पहला पॉइंट है आपका स्प्रेड अक्रॉस 11 एकर्स। तो यार ज्यादा बड़ा इनका कैंपस नहीं है, ना ही इतना ज्यादा मैं बड़ा बोलूंगा, ना ही इतना ज्यादा छोटा बोलूंगा, डिसेंट सा कैंपस है, मतलब इतना नॉर्मली स्कूल्स के भी कैंपस होते हैं तो ठीक ठाक सा है, मतलब काम चल जाएगा आपका। क्लास लैब्स, लाइब्रेरीज वगैरह स्पेशियस होती हैं, वेल मेंटेन्ड होती हैं, जो कि यार काफी सही बात है आपकी। स्पोर्ट्स में आपको सारे स्पोर्ट्स ऑलमोस्ट मिल जाएंगे, cricket, football, volleyball, basketball, badminton, table tennis, gym, carrom, chess, ये सारे के सारे स्पोर्ट्स आपको मिल जाएंगे। फैकल्टी ठीक ठाक सी रहती है, ज्यादा बढ़िया भी नहीं बोलूंगा, ज्यादा बेकार भी नहीं बोलूंगा, ऑलमोस्ट यार मिक्सचर टाइप रहता है आपको, लेकिन वहां पे फिर भी कुछ टीचर्स ऐसे मिल जाएंगे जिनसे आप प्रॉपर गाइडेंस वगैरह ले सकते हो। रिसर्च अपॉर्चुनिटीज वगैरह प्रोवाइड करवाई जाती हैं, लेकिन हाँ बहुत ज्यादा वास्ट नंबर पे नहीं होती हैं। इसके अलावा यार कैंटीन, कैफेटेरिया, फूड कोर्ट्स वगैरह मिल जाएंगे आपको। साथ के साथ stationery, xerox shop, health centre, ATM, bank, ये सारी चीजें भी कैंपस के अंदर मिल जाएंगी। ये पूरा कैंपस यार आपका punjab university के अंदर आता है, तो ये सारी चीजें आपको आसपास मिल जाती है, नहीं तो कैंपस के अंदर मिल जाएंगी। तो ये इनका ओवरऑल Infrastructure रहने वाला है। जल्दी से आगे बढ़ेंगे फीस स्ट्रक्चर के ऊपर। फीस स्ट्रक्चर की बात करूं तो यार ज्यादा आपका कुछ खर्चा नहीं होने वाला है। यहाँ पे इंस्टीट्यूशन फीस की बात करूं तो आपकी नाइन्टी थाउजेंड रुपीज जाएंगे ऑलमोस्ट एक साल के, और साथ के साथ hostel फीस की बात करूं तो 7500 जाते हैं पर सेमेस्टर। इसके अलावा यार कुछ और चार्जेस होते हैं जो सिर्फ वन टाइम चार्जेस होते हैं, सिर्फ फर्स्ट टाइम एडमिशन के वक्त आपको देने पड़ते हैं, वो थोड़े बहुत एडिशनल रहेंगे। बाकी आपका ओवरऑल ये खर्चा होने वाला है चार साल के अंदर, आप टोटल कर सकते हो। इसके अलावा यार आपका जल्दी से बढ़ेंगे अब hostel के ऊपर। hostel में आप लोग रहने वाले हो यार चार साल, जितने भी लोग दूर दूर से आते हैं वो सारे hostel में रहते हैं, तो hostel के बारे में डिस्कस करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। एट बॉयज hostel है, नाइन गर्ल्स hostel रहेंगे आपके पास। काफी ज्यादा स्टूडेंट्स ऑक्यूपाई करे जाते हैं, अप्रॉक्सीमेटली सिक्स थाउजेंड स्टूडेंट्स हॉस्टल्स में रहते हैं। इसके अलावा यार गर्ल्स टू बॉयज रेशियो की बात करूं तो वन इज टू फाइव आपका गर्ल्स टू बॉयज रेशियो रहता है। Bed, table, chair, book shelf, cupboard, ये सारी चीजें आपको रूम्स में मिल जाती हैं, जो कि काफी सही चीज है। डबल शेयरिंग रूम मिल जाएगा तो यार ठीक ठाक है, मतलब आपको चार पांच के साथ शेयर नहीं करना पड़ता है। वाईफाई फैसिलिटी मिल जाएगी जो कि काफी सही रहती है, आपको स्पीड में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। कॉमन वॉशरूम्स वगैरह मिल जाएंगे जो कि यार मेंटेन किए जाते हैं, क्लीन वगैरह किए जाते हैं, तो उसके रिगार्डिंग नो प्रॉब्लम। इसके अलावा यार कॉमन रूम्स होते हैं जहाँ पे एलसीडी वगैरह लगा होता है, आपका फीफा हो गया, आपका आईपीएल वगैरह हो गया, इन सब चीज का बिल्कुल सीन सेट रहता है। आपका इंडोर स्पोर्ट्स फैसिलिटी भी मिल जाएगी जो कि यार काफी सही रहती है। इसके अलावा लॉन्ड्री फैसिलिटी मिल जाएगी आपको कैंपस के अंदर, तो यार जिन भी लोगों को दिक्कत होती है कपड़े वगैरह धोने में उनके लिए काफी बड़ा प्लस पॉइंट है ये। मेस फूड की बात करूँ तो यार एवरेज रहता है, बहुत ज्यादा बेकार नहीं बोलूंगा, बहुत ज्यादा अच्छा नहीं बोलूंगा, ठीक ठाक सा रहता है। कभी कभार काफी सही बन जाता है, कभी कभार इतना अच्छा नहीं बनता है, तो यार वो डिपेंड करता है डे टू डे। इसके अलावा यार कर्फ्यू टाइमिंग की बात करूँ तो 9:30 पीएम तक आपका कर्फ्यू टाइमिंग रहता है गर्ल्स के लिए, बॉयज की बात करूँ तो 10:30 रहता है। बाकी यार अगर आप लेट वगैरह हो जाते हो तो यार पचास रुपए देकर आपका पूरा सीन सेट हो जाता है, पचास रुपए सिर्फ फाइन रहता है। तो यार बिल्कुल नाइट आउट वगैरह आप कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। इसके बाद यार बाकी चीजों की बात करें जो चीजें रहेगी आपके फेस्ट, क्लब्स और अटेंडेंस, तो यहाँ पे आप देख सकते हो गूंज इनका सबसे मेन फेस्ट होता है एनुअल टेक्नो कल्चरल फेस्ट, जो कि यार काफी सारे इवेंट्स वगैरह करवाए जाते हैं, बहुत सारे लोग आते हैं, फुटफॉल होती है, तो यार काफी अच्छा इवेंट होता है ये। क्लब्स की बात करो तो I triple E, D I C, S A E, music club, debate club, literary club, E cell, drama club, ये सारे क्लब्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। स्पेशली जितने भी स्टूडेंट यार अभी फर्स्ट ईयर में जाएंगे उनको मैं जरूर बोलूंगा यार कोई ना कोई क्लब में जरूर पार्ट लो, उसका हेड वगैरह बनने की कोशिश करो, वो यार आगे आपको बहुत ज्यादा हेल्पफुल होता है, आपको काफी सारी चीजें सीखने को मिलती हैं, मैनेजमेंट स्किल्स आपको सीखने को मिलती है, लीडरशिप स्किल्स आपको सीखने को मिलती है, और यार आपके कनेक्शन वगैरह भी बनते हैं, तो वो एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट रहता है। ये होगी आपकी क्लब्स की बात। अटेंडेंस की बात करें तो 75% आपको अटेंडेंस मेंटेन करके रखनी पड़ती है, जो कि यार कुछ हद तक स्ट्रिक्ट रहती है, बाकी डिपेंड करता है टीचर टू टीचर। तो यार जब भी आप कॉलेज में जाओगे आपको पता लग जाएगा कौन टीचर दे देगा अटेंडेंस, कौन नहीं देगा। तो ये हो गया आपका प्रॉपर कॉलेज रिव्यू, सारी चीजें यहाँ पे डिस्कस कर ली है, hostel, Infrastructure, placement हो गया आपका, फीस स्ट्रक्चर हो गया, ये सारी चीजें हमने अच्छे से डिस्कस कर ली हैं। तो यार अगर आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो देख ली है जरूर लाइक का बटन दबा देना, और यार अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी वो लाल कलर का बटन दबा देना, साथ के साथ बेल आइकन भी ऑन कर लेना ताकि जैसे मैं नेक्स्ट वीडियो डालूं आप लोगों के पास नोटिफिकेशन आ जाए। और यार अगर आप लोगों को कोई भी डाउट होता है तो यार कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, नहीं तो यार मेरा इंस्टाग्राम हैंडल आप लोग की स्क्रीन पे आ रहा होगा at the rate Sahil Gohri, वहां पे जाकर मेरे को फॉलो कर सकते हो, सारे अपडेट्स के लिए डीएम कर सकते हो, कोई भी डाउट होता है मैं कोशिश करता हूं यार सबको रिप्लाई देने की। और यार साथ के साथ हमारे Telegram Channel भी है जिसका लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे भी अगर आप मेरे को टैग करके डाउट पूछते हो तो जरूर आपको एक दिन के अंदर अंदर रिप्लाई मिल जाता है। साथ के साथ यार काफी अच्छी कम्युनिटी बनी हुई है तो यार उसको भी जरूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के लिए यार इतना ही था, सारी चीजें अच्छे से डिस्कस कर ली हैं। मिलते हैं ऐसी किसी बड़े नेक्स्ट वीडियो में। Tata, see you, bye bye.